हेलो दोस्तों तो यार एक क्वेश्चन जो है ना यार मेरे से अक्सर पूछा जाता है कि ये जो वेबसाइट डेवलपमेंट हो गया, blogging हो गई, coding हो गई, video editing हो गई, तो ये सब चीज़ों में यार इंटर करने के लिए क्या भैया हमारे पास कोई degree होनी चाहिए? तो यार आज के वीडियो में थोड़ा सा इसी चीज़ के बारे में डिस्कस करने वाले हैं और जो एक बड़ा मिथ अभी भी लोगों के माइंड में चल रहा है ना यार degree विग्री को लेकर के कि degree होगी तभी नौकरी होगी तभी सैलरी होगी, तो उसके बारे में जो है आज के वीडियो में यार बात करने का ट्राई करते हैं। तो देखो यार, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा ना यार, अब जो चल रहा है ना वो चल रहा है भाई इंफॉर्मेशन एज। इंफॉर्मेशन एज का इन द सेंस मतलब ये है कि भैया इंफॉर्मेशन जो है फ्री में अवेलेबल है और उसको एक्सेस करने के माध्यम भी अवेलेबल है, जैसे कि इंटरनेट, हर किसी के हाथ में इंटरनेट है भैया। पहले टाइम रहता था कि यार जब हम रिचार्ज कराते थे ना इंटरनेट हमें बंद करके रखना पड़ता था क्योंकि काफ़ी ज़्यादा महंगा था। अब भाई इंटरनेट है, डेढ़ जी बी इंटरनेट यार नॉर्मली हर किसी के मोबाइल पे जो है वो प्लान लेकर के ही चल रहा है, डेढ़ जी बी इंटरनेट उसके में रहता ही है। फिर आपके पास है Youtube, Youtube पे सिखाने वाले लोग भी हैं। अगर आज से हम सात आठ साल पहले चले जाएँ तो इतना ज़्यादा लोग सिखाने वाले Youtube पे थे नहीं, क्योंकि भाई इंटरनेट वगैरह भी सस्ता नहीं था और भाई लोग तभी बढ़ेंगे ना यार जब उनको देखने वाले लोग बढ़ेंगे, जैसे कि डिमांड और सप्लाई का गेम रहेगा। तो अब जो है ना सारे इन्फॉर्मेशन Youtube पे अवेलेबल है, सिखाने वाले भी अवेलेबल है, सब फ्री में, और जो भी सीखना चाहता है वो माइंडसेट लेकर के आ रहा है वो वो चीज़ सीख सकता है। अब सीख सकता है, इसका degree से कोई भी मतलब नहीं है। अब इसी जगह पे अगर मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे कुछ लोगों के नाम गिनाना चाहूँ जिनके पास कोई degree नहीं है भाई, वो करोड़ों कमा रहे हैं। मनोज देव हो गए, सौरभ जोशी व्लॉग्स हो गए, ऐसे भतेरों चैनल पड़े हुए हैं जिसमें जो बंदे हैं उनकी उन्होंने कोई technical degree नहीं कर रखी है कि Youtube पे वीडियो बनाना है या video editing सीखनी है तो भैया पहले कोई technical degree लेकर के आओ, या coding की भी हम बात ले लें तो ऐसे कई सारे बंदे, अभी रिसेंट में मैं एक पॉडकास्ट देख रहा था तो एक कोई बंदा था जिसने ट्वेल्थ पास करा हुआ था और उसका भाई गूगल में सिलेक्शन हो गया था काफ़ी अच्छे खासे पैकेज में, चालीस पचास लाख के पैकेज में, और कोई degree नहीं है। ऐसा नहीं कि भैया आईआईटी की degree होती तभी आजकल सिलेक्शन होता, नहीं भैया नॉलेज, ये जो बड़ी बड़ी कंपनी रहती है, गूगल, माइक्रोसॉफ्ट हो गई और भी बहुत बड़ी बड़ी कंपनी है, तो ये क्या करती रहती है ना, कोड कॉम्पिटिशन करवाती रहती है। तो कोड की कंपटीशन करवाती रहती है। अब भाई जिसके अंदर लगन है, स्किल है भाई, तो coding कोई ऐसी चीज़ तो है नहीं, कोई ऐसा क्राइटेरिया तो है नहीं कि नहीं भैया जब आप अठारह साल के हो जाओगे तभी आप coding सीखना जो है स्टार्ट करना स्टार्ट कर सकते हो। भाई वो तो पूरा एक माइंडसेट का गेम है, एक प्रॉब्लम सॉल्विंग चीज़ होती है coding, और कुछ नहीं है कि एक आपके पास प्रॉब्लम आ रही है, उस प्रॉब्लम के सोल्यूशन निकालने के लिए आपको टूल्स की ज़रूरत पड़ती है। टूल्स होता है आपका coding. अब वो टूल को यूज़ करना आप सीखते हो, जैसे ही आप यूज़ करना सीख जाते हो तो उस टूल का यूज़ करके जो है वो आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए प्रोग्राम बना देते हो। बस सिंपल सत्ता रहता है।
तो जब भी यार समझ माइंड में डेवलप हो जाती है प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाली, तो बस आप किसी भी एज में टूल सीख सकते हो। आजकल सिक्स क्लास सेवेंथ क्लास के बच्चे जो है coding कर रहे हैं, वेबसाइट वगैरह बना रहे हैं, जावा में प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, मोबाइल ऐप वगैरह बना रहे हैं, देखे होंगे आपने। तो भैया पैसा कमाने के लिए और पैसा कमाने के साथ साथ खास कर ये coding हो गया या blogging हो गया, blogging को लेकर के मुझसे बहुत ज़्यादा पूछते हैं कि भैया नहीं blogging अगर हमें सीखनी है तो क्या भैया कुछ B C A V C A करना पड़ेगा क्या? तो नहीं भैया, लोग इसलिए ऐसा पूछते हैं कि भाई वेबसाइट बनाना काफ़ी टेक्निकल लगता है कि यार वेबसाइट बनाना टेक्निकल साउंड करता है और टेक्निकल साउंड करता है तो भैया क्योंकि वही लोग बना सकते हैं वो जिनके पास degree होती है, क्योंकि हर चीज़ degree से एसोसिएट कर दिया गया है कि चलो अच्छा किसी ने बी सी ए कर रखा है तो एक कंप्यूटर की बैचलर degree इसके पास हो गई तो जो भी कंप्यूटर से रिलेटेड काम है तो भाई ये बंदा कर सकता है। बट कि भाई बट बट की बल्कि भैया चीज़ें जो हैं बिल्कुल अलग थलग चल रही है, अलग ये चल रही हैं कि ये जो कई सारे लोग जो है ना, कई सारी कंपनियां हो गई, जैसे कि मान लो इन्फोसिस जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं, वो तो जो लोग यार ये बीटेक वगैरह करके निकलते भी ना, उनको एडिशनली उन्हें छः महीने की ट्रेनिंग दी जाती है। क्यों देनी पड़ रही है यार इतने चार साल की degree क्यों? क्योंकि सबको पता है यार कि लोग degree होल्डर तो बहुत है बट स्किल होल्डर मार्केट में है नहीं, इसलिए अब उन कंपनियों के पास तो फंड रहता है। बट अगर वहीं हम स्टार्टअप की बात कर ले जा करके, अगर आप किसी स्टार्टअप वाली कंपनी में जा रहे हो तो उनके पास इतना फंड भी नहीं होता है कि वो आपको छः महीने बैठा कर ट्रेनिंग देंगी पहले कि भैया क्या होता है, कैसे coding करी जाती है, कैसे वर्डप्रेस में वेबसाइट बनानी है या कैसे कोड करने हैं या कैसे मोबाइल ऐप बनाना है। तो उनको चाहिए होते हैं स्किल वाले बंदे, उनको degree वाले बंदे नहीं चाहिए होते हैं। अभी भी हो सकता है जो बड़ी बड़ी कंपनियां इन्फोसिस, टीसीएस, इनमें थोड़ा सा degree का रोल रहता है कि नहीं भैया बीटेक की degree होनी चाहिए तभी। बट जो स्टार्टअप है या इवन हम गूगल का भी ले, ये लोग हमने था ना, इनमें यार ट्वेल्थ पास बच्चे भी जो है वो कोड कॉम्पिटिशन जो है वो क्रैक करके चलाते हैं, उनका इंटरव्यू का फंडा ही सिस्टम ही अलग है। और ऐसे आपको बहुत सारे पॉडकास्ट जो है वो देखने को मिल जाएंगे Youtube पे। तो ये degree विग्री वाला कोई झमेला नहीं रहता है। आपको blogging करनी है आप बिल्कुल कर सकते हो, वर्डप्रेस के ऊपर इस चीज़ों के ऊपर ढेरों ट्यूटोरियल पड़े हुए हैं, दो दो चार चार घंटे के, देखो समझो। माइंडसेट सबसे पहले बनाओ यार, सबसे पहले तो ना माइंडसेट का ही गेम होता है। अगर तुम माइंडसेट ही ऐसा बना लोगे कि नहीं भैया पहले तो degree फिर क्या कहते हैं मैं तो coding सीखना स्टार्ट करूँ, तो गलत हो जाएगा यार। हर किसी को स्किलफुल लोग चाहिए आज के टाइम पर। और मार्केट में ऐसा नहीं होता कि यार एक्चुअली में जॉब की कमी है, मार्केट में क्या degree होल्डर बहुत ज़्यादा। हम इसी चीज़ को ऐसे ही कंपेयर कर रहे हैं ना कि यार इतनी सारी लोग पर degree, इतने सारे बैचलर निकल रहे हैं, बट भाई अगर हम उसको थोड़ा सा सही तरीके से समझे ना तो कितने ऐसे लोग निकल रहे हैं जिनको रियल में अगर कोई मान लो एक बीटेक कॉलेज से कई सारे बीटेक ग्रेजुएट निकल रहे हैं तो उनमें कितने ऐसे लोग हैं यार जिनको रियल में प्रोग्रामिंग करनी आती, coding करनी वगैरह आती है। अगर हम सिर्फ coding के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें जाकर के, नहीं आती है बहुत सारे लोगों को। इवन जब मैं एमसीए कर रहा था तो मुझे ही नहीं उतनी अच्छे तरीके से coding करनी आती थी, बट जब मैं कर रहा था ना तो मुझे इंटरेस्ट आ गया था coding को लेकर के, तो मैंने बाहर से पैसे दे करके, क्योंकि उस समय इंटरनेट में इतना सब था नहीं ना सिस्टम यार, ये जियो यो वगैरह भी नहीं होता था, तो काफ़ी ज़्यादा कॉस्टली था, तो ऐसा नहीं कि यूट्यूब से हम coding सीख सकते थे। तो भैया बाहर दो चार हज़ार रुपया दे करके सीखा, फिर अपने जो घर पे डेस्कटॉप रहता था उस पर प्रैक्टिस वगैरह करते रहते थे। बस उसी के बेस पे है जॉब लगी है मेन, degree विग्री के बेस पे नहीं। degree से ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर सकते हो ना कि आप इंटरव्यू के लिए जो शॉर्ट लिस्ट बंदे होते लिए जाते हैं ना, जो बड़ी बड़ी कंपनियों को थोड़ा सा अभी चोचला चल रहा है कि नहीं भैया ग्रेजुएट हो गए, ये थ्रू आउट फिफ्टी परसेंट होगा तब जो है हम आपको बुलाएंगे, शॉर्ट लिस्ट करेंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ ना इकट्ठी हो जाए। तो वहाँ पर ये चल रहा है। बट हो सकता है degree के बेसिस में आप शॉर्ट लिस्ट हो जाओ, बट अंदर जब इंटरव्यू देने जाओगे ना तो उन्हें स्किल्ड लोग चाहिए होते हैं, खासकर उन कंपनियों की बात करना जो ट्रेनिंग देती है। और ट्रेनिंग भी आपको जन जो हम अभी कुछ टाइम पहले बात कर रहा था ना मैं कि ये इन्फोसिस वगैरह छः महीने की फॉर एग्जांपल के लिए ट्रेनिंग वगैरह देती है, तो भैया ये उन्हीं लोग के लिए होता है जिनका कैंपस प्लेसमेंट हो जाता है कॉलेज से, वहाँ पर हो जाता है। बट आप सोचो कि यार बहुत सारे लोग मेजोरिटी पोर्शन तो यही रहता है जिनका प्लेसमेंट ही नहीं होता कॉलेज से, तो वो क्या करते हैं, वो भैया बाहर से जा कर के डायरेक्ट इंटरव्यू वगैरह देते हैं। अब डायरेक्ट इंटरव्यू देने में भैया तो फिर तो वो स्किल काम आएगी ना, फिर तो ना degree काम आएगी कि भैया degree तो मेरे पास है, उस पर नाइन्टी सेवन परसेंट मेरे यार नंबर भी है और आता मुझे कुछ नहीं है, तो क्या फ़ायदा है यार। वो सब थ्योरेटिकल चीज़ है, हर किसी कंपनी को ना प्रैक्टिकल वाले बंदे चाहिए, स्किल्ड वाले बंदे चाहिए, जो भैया उनकी कंपनी में जब ज्वाइन करे तो उन्हें पैसा कमा करके दे। अगर सेल्स में जा रहे हो तो बंदा जो है वो सिर्फ ऐसे एमबीए करने से कोई फ़ायदा नहीं, जिसको एक्चुअल में सेल्स करनी आती हो। और आप आपको मार्केट में ऐसे ऐसे लोग मिल जाएंगे जो एमबीए नहीं है बट उनको भाई इसी तगड़ी बात करनी आती है ना, कुछ भी बेच देते हैं। और एक से एक धुरंधर आपको Facebook में ऐड चला करके पैसे कमाते हुए मिल जाएंगे, करोड़ों छाप रहे हैं। क्या उनके पास कोई degree है? नहीं भैया, कोई degree नहीं है। इंफॉर्मेशन एज होने की वजह से ही, इंफॉर्मेशन के फ्री होने की वजह से ही, जो कि हमें यूट्यूब पे मिल रही है, आज हम देख पा रहे हैं कि यार ऐसे ऐसे लोग हैं जिनकी सोलह सत्रह एज रहती है और बड़ी बड़ी कंपनी खोल करके बैठे हुए हैं, जिनके अंदर बीस पच्चीस तीस लोग काम कर रहे होते हैं, अच्छी खासी कंपनी चल, चला रहे हैं। और बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हमारे सामने हैं। तो कुल मिलाकर के ये कॉन्सेप्ट है कि अपना माइंडसेट चेंज करो यार, degree से हटो, degree के बारे में बहुत ज़्यादा मत सोचा करो, जो सीखना है ना उसके बारे में सोचो। अगर blogging सीखनी है, coding करना सीखनी है तो आज से सीखना स्टार्ट कर सकते हो। उसके लिए कोई ऐसा नहीं कि भैया B C M C A degree करेंगे तब वो करेंगे, ये सब पहले की बात हुआ करती थी यार। टाइम चेंज हो रहा है तो माइंडसेट भी अपना जो है वो चेंज करो। सिंपल स्लोवर फंडे हैं, कुछ नहीं, टाइम के हिसाब से नहीं चलोगे तो भैया बहुत पीछे छूट जाओगे। वही अगर माइंडसेट लेकर के चलोगे ना कि नहीं भैया पहले तो बीसीए करेंगे, करने के बाद जो है फिर हम coding सीखेंगे और फिर ये चीज़ करेंगे जा करके, नहीं भैया ऐसा कुछ नहीं है यार। blogging व्लॉगिंग को भी लेकर के सिंपल यही फंडा है भाई, प्रैक्टिस वाला सिस्टम है। जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे, जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिकल करके वेबसाइट बनाओगे, प्रॉब्लम आएगी, उनके सोल्यूशन ढूंढोगे, फेल होगे, फिर ढूंढोगे यार, प्रैक्टिस करते करते चीज़ें करना आ ही जाती है। मैं अपने नोन में बहुत सारे लोगों को जानता हूँ जो यार सिर्फ सिंपली यार टेंथ वगैरह में यार पास आउट है और अच्छी खासी coding करके वेबसाइट वगैरह बना लेते हैं।
और पैसा कमा रहे हैं भाई। और ये कोई ज़रूरी नहीं भी यार कि कंपनी में जाके जॉब करो। बहुत सारे लोग हैं यार जो भैया कंपनी से जॉब छोड़ छोड़ करके यूट्यूब कर रहे हैं या blogging कर रहे हैं, उसमें से एक मेरा भी एग्जाम्पल है। और अगर आप देखोगे जा करके ना एक्चुअली में, तो आप एग्जाम्पल ले लो जा करके यार, बहुत सारे लोगों ने तो कॉलेज की डिग्री के बीच से ड्रॉप आउट ले लिया हुआ है, ऐसे एग्जाम्पल है यार। अगर हम Facebook वाले की बात करें, जो Facebook के मार्क जुकरबर्ग भैया हैं, उन्होंने भी तो ड्रॉप आउट वगैरह ले रखा हुआ है और Facebook जैसी इतनी बड़ी कंपनी खड़ी कर रखी हुई है। तो वो आ जाता है यार, जब आप घुसते हो ना चीज़ों में, काम करने के ऊपर, प्रैक्टिकल चीज़ों में, कोई डिग्री आपको कुछ नहीं सिखा सकती। जब आप प्रैक्टिकल कोई चीज़ करने में घुसते हो ना, तब आपको एक्चुअल पता चलता है कि यार ये काम जो है वो कैसे होता है और क्या-क्या प्रॉब्लम आती है। थ्योरेटिकली प्रॉब्लम सॉल्व करने से कोई फ़ायदा नहीं है यार, प्रैक्टिकल क्या प्रॉब्लम आएगी, रियल वर्ल्ड में क्या प्रॉब्लम आएगी, वो बहुत मेजर है। और हमको पता ही है यार कोर्स वगैरह जो है काफ़ी आउटडेटेड है, काफ़ी कुछ चेंज करने की कोशिश करी जा रही है, बट हम जो भी चीज़ें पढ़ रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा आउटडेटेड है। और टेक्नोलॉजी की वजह से हो क्या रहा है ना यार कि चीज़ें बहुत फास्ट चल रही है। हम अभी कोई चीज़ सीखते हैं, उसका कोई लेटेस्ट नया वर्जन आ जाता है, फिर कुछ सीखते हैं, फिर कुछ लेटेस्ट आ जाता है। तो अगर हम वो डिग्री वाले कॉन्सेप्ट पे चलते रहेंगे, थ्योरी में लगे रहेंगे ना, तो हम प्रैक्टिकल जो ये चीज़ें चले वो सीख ही नहीं पाएंगे। अभी एआई का टाइम चल रहा है, चाहे वो मिड जर्नी हो गई, चैट जीपीटी हो गई, इनको ये क्या आपके सब्जेक्ट में चली जाएंगे क्या, डिग्री वाले में नहीं जाएंगे ना। तो हमको ये चीज़ जो है ये सीखनी पड़ेगी भाई, यूट्यूब हो गया या खुद प्रैक्टिकल करके देखने पड़ेंगे, सबसे बेस्ट सोल्यूशन है। और बहुत पैसा कमा रहे हैं यार लोग बिना डिग्री के, बिना किसी college degree के लोग अच्छा खासा पैसा कमा रहे हैं। जिसने भी स्किल डेवलप कर ली है ना, वो अच्छा खासा पैसा कमा रहा विदाउट एनी डिग्री। ऐसा नहीं कि आज के टाइम पे इतना सिस्टम चेंज हो गया ना, ऐसा नहीं है कि कोई आई I T I am वाले बंदे का ही जो है वो साल में एक करोड़ कमा रहा है। आप देखो यूट्यूबर में है ये सौरभ जोशी व्लॉग्स blogging करके यार हो गए, और आपके एलविश यादव देखो जा करके ना, तो ये सब कई सारे लोग हैं यार जो मतलब अच्छा खासा पैसा कमा रहा है यूट्यूब से ही। मतलब बहुत, मतलब ये तो मैं जस्ट मैंने कुछ एग्जाम्पल दिया था, मेरे माइंड में नहीं आ रहे, नहीं तो भाई लाइन लगी पड़ी, रेल लगी पड़ी है। सोलह सोलह सत्रह सत्रह साल की एज है ना, और भाई करोड़ों अंदर कर रहे हैं बिना किसी डिग्री के। क्योंकि जो चीज़ आपको प्रैक्टिकल सिखा सकता है ना, वो डिग्री सिखा ही नहीं सकती है। तो यही सारे फंडे थे, यही यार मुझे कहना था, क्योंकि अभी भी लोगों का माइंडसेट ना यार अभी क्लियर नहीं हो पा रहा है, वो नहीं समझ पा रहे हैं कि यार दुनिया कहाँ जा रही है और वो पड़े हुए हैं अभी भी डिग्री के पीछे। और वो कंपनियों का भी माइंडसेट धीमे धीमे चेंज हो रहा है। जो स्किल है जिसको आता है काम करना, कंपनी उसको हायर कर लेती, कोई मैटर नहीं करता उसके नंबर कितने आए थे, कितना परसेंटेज था, क्या था क्या नहीं था। समझे मेरी बात? तो यही वाला कॉन्सेप्ट है। चलो यार मिलते हैं किसी और या वीडियो में, तब तक के लिए।